हमको मोदी जी ने आत्मनिर्भर बनाया है, हम दूसरों के भरोसे नहीं रहते, खुद स्वीकार करते हैं कि हमारे दिमाग में गोबर भरा हुआ है। नहीं, इसका उदाहरण भी हम देते हैं, हम ऐसे वैसे नहीं एकदम बहुत ही मतलब एकदम निम्न स्तरीय अंधभक्त हैं। हाँ, अभी देखा होगा हमारे साथ के जितने हमारे अंधभक्त हैं, जिनके जिनके पास हाथ में मोबाइल और फेसबुक और ट्विटर ट्विटर जहाँ जहाँ लोग हम लोग गोबर कर सकते हैं, गंदगी फैला सकते हैं, वो सारे प्लेटफॉर्म पे हम सारे अंधभक्त इकट्ठा होकर के एक ही बात बोल रहे हैं कि हम इसराइल के साथ खड़े हैं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शारिफ खान। आप लोग जानते होंगे इसराइल और फ़लस्तीन की जो जंग है वो बहुत बड़े पैमाने पर छिड़ चुकी है, लेकिन इंडिया के अंदर उससे हालातों में कैसा बदलाव आ रहा है ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। आज मैं आपको एक ऐसे अंधभक्त से मिलाने वाला हूँ, भारत के सबसे बड़े अंधभक्त से, जिसकी बातें सुनकर आपको समझ में आ जाएगा कि वो क्यों बोल रहे हैं कि I stand with Israel, यानी कि हम इसराइल के साथ हैं, हम इसराइल की तरफ खड़े हैं। दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि सिर्फ धर्म को मुद्दा बनाकर ये सोचते हैं कि एक तरफ यहूदी हैं, दूसरी तरफ मुस्लिम लोग हैं, तो सिर्फ मुस्लिमों की नफरत में आकर किसी भी दूसरे पक्ष को सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं, बिना ये जाने कि कौन सही रास्ते पे है और कौन गलत रास्ते पे है, किसके साथ सही हुआ और किसके साथ गलत हुआ। वो इतिहास नहीं जानते कि मुसलमानों के कितने घरों को उजाड़ दिया गया। वो इतिहास नहीं जानते कि आए दिन मुसलमानों की औरतों को, बच्चों को आए दिन गोली मार दी जाती है। मस्जिद अल-अक्सा के अंदर नमाज पढ़ने के लिए अगर वो जाते हैं तो उन्हें बाहर रोककर लाइन में लगा दिया जाता है, उनको प्रताड़ित किया जाता है। इस तरह के तमाम कारनामे किए जाते हैं फ़लस्तीन के लोगों के साथ। फ़लस्तीन और इसराइल की हिस्ट्री जिन लोगों को नहीं पता, मैं बता दूं, उसके बाद इस अंधभक्त से आपकी मुलाकात कराऊंगा, जिसकी बातें सुनकर आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये अंधभक्त है, किस तरह का अंधभक्त है। पूरे भारत का सबसे बड़ा अंधभक्त से आज आपको मिलवाने वाला हूं। लेकिन फ़लस्तीन और इसराइल की थोड़ी सी हिस्ट्री मैं आपको बता दूं। फ़लस्तीन और इसराइल की जब स्थापना हुई थी तो फ़लस्तीन के अंदर बड़ी संख्या में, तादाद में अरब के लोग थे, यानी कि मुस्लिम लोग, और बहुत माइनॉरिटी में अल्पसंख्यक लोग थे यहूदी। लेकिन यूनाइटेड नेशन के कानून की वजह से यहूदियों का देश बना दिया गया इसराइल को, और वहां पर जो बड़ी संख्या में मुसलमान थे जो कि फ़लस्तीन में रहते थे, उन लोगों को धीरे धीरे मारकर, प्रताड़ित कर कर इसराइल से बाहर लगातार करते गए। इस तरह से यहूदी धर्म के मुताबिक इसराइल को यरूशलेम माना गया। इसके बाद यहूदियों ने अपना राज्य स्थापित किया इसराइल पर, और बाकी की जंगें उसी से संबंधित हो रही हैं। तो अब चलते हैं इस अंधभक्त के पास।
सुनो, हम अंधभक्त, जाहिल अंधभक्त, गोबर अंधभक्त आपके सामने एक बार फिर से डट के खड़ा हो। हाँ, हम बहुत उल्टी खोपड़ी के लोग होते हैं अंधभक्त। हाँ, अबे सीधी खोपड़ी को होते तो अंधभक्त थोड़ी होते हैं। हाँ, लोग कहते हैं ना कि हम अंधभक्तों के दिमाग में गोबर भरा है, ये बोलते हैं लोग। अरे लोगों की ऐसी तैसी है। हमको मोदी जी ने आत्मनिर्भर बनाया है, हम दूसरों के भरोसे नहीं रहते, खुद स्वीकार करते हैं कि हमारे दिमाग में गोबर भरा हुआ है। नहीं, इसका उदाहरण भी हम देते हैं। हम ऐसे वैसे नहीं, एकदम बहुत ही मतलब एकदम निम्न स्तरीय अंधभक्त हैं। हाँ, अभी देखा होगा हमारे साथ के जितने हमारे अंधभक्त हैं, जिनके जिनके पास हाथ में मोबाइल और फेसबुक और ट्विटर ट्विटर जहाँ जहाँ लोग हम लोग गोबर कर सकते हैं, गंदगी फैला सकते हैं, वो सारे प्लेटफॉर्म पे हम सारे अंधभक्त इकट्ठा होकर के एक ही बात बोल रहे हैं कि हम इसराइल के साथ खड़े हैं। हाँ, भले हम लोग ग्रुप मतलब पांच किलो राशन पे गुजारा कर रहे हैं, लेकिन इसराइल के साथ खड़े हम लोग दिखाई पड़ते हैं। यह है हम अंधभक्तों का। और जबकि हकीकत यह है भाई साहब कि इसराइल है कहाँ पे, ये भी किसी अंधभक्त से पूछ लोगे ना, पता नहीं होगा। इसराइल में हुआ क्या है ये भी किसी अंधभक्त से पूछोगे वो भी पता नहीं होगा। चल क्या रहा है, लफड़ा क्या है, वहां पे मुद्दा क्या है, लेकिन किसी को पता नहीं होगा। हाँ, पर हम लोग भाई साहब बस इधर उधर से सुन लेते हो, अपना दिमाग लगा लेते हो, गुरु शुरू हो जाते हैं कि I stand with Israel. हाँ, ना तो अंग्रेजी समझ में आती हो, ना इसराइल में क्या चल रहा है वो समझ में आ रहा। कहीं ना कहीं से चाप चूप करके हम लोग खड़े हो जाते हैं, अंधभक्त हैं। हाँ, I stand with Israel. हाँ, अब अब इधर उधर से खबरें भी सब सुनते रहते हैं कि गाजा पट्टी और लैया पट्टी और जो गुलाब पट्टी सब क्या चल रहा है। हाँ, अच्छा एक चीज और आपको बताएं कि हम अंधभक्तों को ये दिमाग में जो गोबर भरा है, ये गोबर भरता कौन है? ये हम लोगों के जो परम आदरणीय, जिनको हम लोग अपना आदर्श मानते हैं, है ना, गोदी मीडिया वाले। हाँ, अब गोदी मीडिया के ऊपर कौन भरता है ये तो आप सब लोग जानते ही होंगे। हाँ, उधर ऊपर से आता है पूरा। हाँ, तो गोदी मीडिया वाले ये लोग भरते हैं। अब हम अंधभक्तों को देखो भाई साहब, हम्म, वहां पर मणिपुर में छह महीने से क्या क्या चल रहा है, हजारों लोग बेघर हो गए, कितने लोगों की मौत हो गई, कितने लोगों के साथ क्या क्या हो गया, महिलाओं को साथ मतलब कितना बड़ा अत्याचार हुआ, घुमाया गया उनको ये वो करके। लेकिन किसी अंधभक्त को देखा किसी ने बोला हो कि I अंग्रेजी भूल जाते हैं। स्टैंड विद मणिपुर किसी ने बोला हो तो बताओ भाई, कहां से बोलेंगे है? ये सब ऊपर से आता है दिमाग में गोबर। ये आपने हमारे गोदी मीडिया के बंधुओं को देखा होगा, किसी ने कोई बड़ी हाईलाइट और चीजें ऐसा कुछ डिबेट सिबेट चलाया कि नहीं नहीं मणिपुर में ऐसा हो रहा है, देश के प्रधानमंत्री को जवाब देना चाहिए, गृह मंत्री को जवाब देना चाहिए, छह महीने से वहां पर हो रहा है, आखिरकार प्रधानमंत्री वहां पे क्यों नहीं जा रहे हैं? पूरा देश पूछ रहा है, पूरा मणिपुर पूछ रहा है। मणिपुर हिंदुस्तान से कहीं अलग नहीं है, वहां की महिलाएं, वहां की जनता जिन्होंने हमारे मोदी जी को वोट दिया था, आज जब वो संकट में हैं, हैं तो मोदी जी उनके साथ क्यों नहीं खड़े हैं? एक भी बार मणिपुर क्यों नहीं गए हैं? उसकी समस्या के बारे में क्यों नहीं बोल? देखा भाई साहब, किसी ने बोला नहीं बोला। जब वो लोग नहीं बोलते हैं तो वहीं से नीचे हम लोग अपने दिमाग में गोबर भरते हैं। हाँ, तो हम लोगों ने भी कुछ नहीं बोला। अब देखिए वही हमारा गोदी मीडिया भाई साहब पूरा टीवी पे है, इजराइल के साथ ये हो गया तो वहां पे बमबारी हो गई, तो फिलिस्तीन ने ये कर दिया, तो गाजा पट्टी में ये हो गया, तो लैया पट्टी में ये हो गया, सब कुछ छोड़ छाड़ करके भाई साहब दुनियादारी इधर उधर अड़ी मणिपुर सब कुछ छोड़ छाड़ करके अब देखो पूरा गोदी मीडिया है इजराइल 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 इसी में घुसा हुआ है। तो भाई साहब वही हमारे दिमाग में घुस जाता है कि इजराइल का कुछ ना कुछ तो मतलब होगा, तभी तो हमारा सब गोदी मीडिया समाज जो है, हाँ असभ्य समाज जो है ये, हाँ तभी ये लोग बार बार सब खबर और चीजें चला रहे हैं, मतलब की तो लोग चलाते नहीं है, मतलब हमारे मतलब की चलाते हैं, है ना। तो इसका मतलब फिर उसका ऊपर से गोदी का मोदी और मोदी का ऊपर जो भी कनेक्शन है भाई साहब, तो कुल मिलाकर के हम लोग यहीं से गोबर भरते हैं। तो आ, हम इजराइल के साथ खड़े हैं, समझ गए? हाँ, खुद खड़े रहने लायक हो या ना हो, लेकिन इजराइल के साथ हम लोग खड़े हैं भाई साहब, और खड़े हैं खड़े रहेंगे। एक मिनट, हाँ हुआ क्या इजराइल में, कहाँ है इजराइल? क्या अबे खामखा को बोल देते हो, हमको बोलना पड़ता है यहाँ पे। हाँ ये तो अंधभक्त हैं, झेल लेते हैं। हाँ नहीं नहीं आपसे कुछ नहीं कह रहे हैं, ये हम आ रहे हैं, बात कर रहे हैं, रुक जाओ यार। हाँ थोड़ा गोबर भरवा के आते हैं दिमाग।
तो दोस्तों अभी जो वीडियो क्लिप आपने देखी, इस अंधभक्त का नाम है राजीव निगम। दरअसल ये बहुत ही सेक्युलर और बहुत ही अच्छे व्यक्ति हैं, पेशे से पत्रकार हैं, वीडियो बनाते हैं यूट्यूब पर। यहाँ पर जो ये एक्ट कर रहे हैं, इन्होंने जो एक्ट करके दिखाया है, इस एक्टिंग को करने का पीछे का मोटिव इनका ये है कि लगातार आपने देखा होगा जब से इसराइल और फलस्तीन की जंग स्टार्ट हुई है तब से समाज को दो हिस्सों में बांटने का काम किया है इन अंधभक्तों ने। आधे लोग कह रहे हैं I stand with Palestine और आधे लोग कह रहे हैं हम इसराइल के साथ हैं। तो इसराइल के साथ वो क्यों हैं, इसराइल किस लिए जंग लड़ रहा है, इसराइल कहाँ पर है, इससे मतलब नहीं है उन्हें। उन्हें ये जानकारी नहीं है कि हम इसराइल का सपोर्ट अगर कर रहे हैं तो उस क्यों करें, क्या वजह है। सिर्फ इसलिए वो इसराइल का सपोर्ट कर रहे हैं कि सामने वाली पार्टी जो उनसे लड़ रही है वो विशेष धर्म से ताल्लुक़ रखती है, यानी इस्लाम से ताल्लुक़ रखती है। तो इस पर अभिनय करके दिखाया है राजीव निगम जी ने, बहुत ही शानदार व्यक्ति हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि राजीव निगम जी ने पहले भी इस तरह की बहुत सारी चीज़ें कही हैं।
जो अंधभक्तों के दिमाग को, उनके विचारों को व्यक्त करता है। लेकिन आज के इस अभिनय को देखकर आपको क्या लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लें। इंशाअल्लाह इसराइल और फ़लस्तीन का पल पल का अपडेट लेकर आप लोगों के लिए आता रहूँगा। जब तक ये जंग जारी रहेगी, जब तक बैतुल मुक़द्दस और मस्जिद अल अक्सा आज़ाद नहीं हो जाते, तब तक पल पल का अपडेट अगर आपको जानना है, सही अपडेट, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि गोदी मीडिया टीआरपी के हिसाब से न्यूज़ देती है, ये आप लोग जानते हैं, सही खबर आप तक नहीं पहुंचाएगी। तो इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।